देखिए, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि कल या फिर परसों मैंने एक वीडियो बनाकर आपको जानकारी दिया था कि अगर आप भी किसान हैं अपने खेत में निजी जो नलकूप होता है उसको लगवाना चाहते हैं तो किस तरह से सरकार की तरफ से सड़सठ हज़ार रुपये तक का सब्सिडी प्राप्त कर सकते हैं। अब उस वीडियो के अंदर जो है कुछ लोगों का कमेंट भी आया हुआ है कि केवल नलकूप लगा लेने से हमारे जो है खेत सिंचाई नहीं हो जाता है, उसके लिए हमें जो है एक पंप की आवश्यकता भी पड़ती है जिससे हम पानी निकाल कर खेत की सिंचाई करते हैं। तो देखिए, आप लोग उस वीडियो को ध्यान में नहीं लिए थे। उस वीडियो के अंदर हम बताए थे कि उसमें जो है एक पंप भी आपको मिलता है, उस पर भी आपको सब्सिडी मिलता है। तो आज की इस वीडियो में हम प्रॉपर जो है उसी के रिगार्डिंग बात करेंगे कि जो इलेक्ट्रिक पंप है उस पर आप किस तरह से अनुदान ले सकते हैं, कितना किसको अनुदान मिल सकता है, सभी जानकारी जो इस वीडियो में क्लियर करके बताएंगे। और इसके लिए कैसे ऑनलाइन आवेदन किए जाते हैं उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में टाइप करना है EazytoNet com। नीचे आएंगे तो यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट में आप देखेंगे कि यहाँ पे मैंने जो है आर्टिकल लिखा था बिहार निजी नलकूप योजना, या फिर आप यहाँ पे सर्च भी इसको कर सकते हैं। थोड़ा सा लेट से आएंगे तो यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा, तो आपको सर्च करना होगा बिहार निजी नलकूप योजना। जैसे ही आप इसको सर्च करेंगे तो आपके सामने जो है एक आर्टिकल खुलेगा, ठीक है। तो उस आर्टिकल को आपको ओपन कर लेना है। तो यहाँ से हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो जैसे ही ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे मैंने ऑलमोस्ट आपको सारा जानकारी बताया हुआ है कि इस साल जो है तीस हज़ार लोगों को नलकूप योजना का लाभ यहाँ पे दिया जाएगा और साथ ही साथ यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक पंप सेट होता है वो भी यहाँ पे दिया जाएगा। तो नलकूप के बारे में मैंने आपको जानकारी दिया था कि आपको जो है कितना अनुदान मिलेगा, पचास से लेकर अस्सी परसेंट तक जो है अनुदान मिलेगा। तो उसके रिगार्डिंग हमने जानकारी दिया था, तो वीडियो नहीं देखे हैं तो आई बटन में है, एक बार उसको देख लीजिएगा, आपको अच्छा जानकारी मिलेगा। देखिए, यहाँ पे बताया गया है कि तीस हज़ार किसानों को अनुदान देगी नीतीश सरकार। नलकूप लगवाने पर पचास से अस्सी परसेंट सब्सिडी मिलेगी। दो सौ दस करोड़ रुपये का जो है प्रस्ताव यहाँ पे मंजूर किया गया है। तो ये जो है नलकूप का है। और इसी के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक पंप है उसके बारे में भी जानकारी यहाँ पे दिया गया है। देखिए, यहाँ पे आप लोग नोटिस नहीं किए थे, मैंने यहाँ पे बताया हुआ था कि अगर आप एक मीटर बोरिंग हलवाते हैं तो उस पर जो है पिछड़ा वर्ग को छः सौ रुपया, सामान्य पिछड़े को आठ सौ चालीस रुपये, अति पिछड़े को आठ सौ चालीस रुपये और अनुसूचित जाति जनजाति को नौ सौ साठ रुपये प्रति मीटर के हिसाब से यहाँ पे अनुदान दिया जाएगा। और इसके नीचे देख सकते हैं कि जो आपका इलेक्ट्रिक पंप होता है उसके बारे में भी यहाँ पे जानकारी दिया गया है। तो ये तो हो गया बोरिंग का, जैसे कि आप बोरिंग लगवाते हैं, नलकूप लगवाते हैं तो उस पर आपको कितना अनुदान मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बताया गया है कि अगर आप इलेक्ट्रिक का जो पंप होता है वो लेते हैं तो आपको उस पर कितना अनुदान मिलेगा। अगर आप सामान्य जाति से आते हैं, सॉरी वर्ग से आते हैं, चार एच पी का लेते हैं तो पंद्रह हज़ार रुपये आपको अनुदान मिलेगा। तीन एच पी का लेते हैं तो दस हज़ार। उस तरह से अति पिछड़ा वर्ग है या फिर पिछड़ा वर्ग है तो आप यहाँ पे चार एच पी का लेते हैं तो इक्कीस हज़ार रुपया, तीन एच पी का लेते हैं तो सत्रह हज़ार रुपया, और अनुसूचित जाति एवं जनजाति से आते हैं तो आप जो है चार एच पी का लेते हैं तो चौबीस हज़ार, थ्री एच पी का लेते हैं तो बीस हज़ार और टू एच पी का लेते हैं तो सोलह हज़ार रुपये जो आपको अनुदान यहाँ पे दिया जाएगा, जो कि यहाँ भी मेंशन किया गया है। पंप और बोरिंग के लिए मिलेगा अनुदान, ठीक है। देख सकते हैं कि यहाँ बताया गया है कि सामान्य को चार एच पी के लिए पंद्रह हज़ार, थ्री एच पी के लिए बारह हज़ार पाँच सौ एवं टू एच पी के लिए दस हज़ार के लगभग जो यहाँ पे सब्सिडी दी जाएगी। तो यही चीज़ है। अब इसका जो है ऑनलाइन आवेदन अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, जैसे कि मैंने उस वीडियो में आपको क्लियर करके बताया था कि इसका जो है ऑनलाइन आवेदन अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, तो थोड़ा सा वेट करिए। जैसे ही इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होते हैं तो आपको सारा जानकारी बताएंगे। आपके पास आधार कार्ड, बैंक पासबुक, जाति प्रमाण पत्र, भूमि संबंधित प्रमाण पत्र, जैसे कि आप बोरवेल करवाना चाहते हैं, नलकूप लगवाना चाहते हैं तो अपने निजी खेत में ही लगवाएंगे तो उसके लिए भी आपके पास यहाँ पे ज़मीन होना चाहिए। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और भी कोई डॉक्यूमेंट्स मांगा जाएगा तो उस समय आपको क्लियर करके बताया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन जो है डीबीटी एग्रीकल्चर पोर्टल से या फिर जो जहाँ से कृषि यंत्र के लिए आवेदन किया जाता है वहाँ से लिया जा सकता है, लेकिन अभी जो है इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट नहीं हुए हैं। देखिए बताया गया है कि एक नलकूप लगवाते हैं तो आपको जो है चौरासी हज़ार छः सौ रुपये का खर्चा आ सकता है, जिसमें से आप अनुसूचित जाति जनजाति से आते हैं तो अस्सी परसेंट सब्सिडी, पिछड़ा वर्ग अति पिछड़ा वर्ग से आते हैं तो I think सत्तर परसेंट और सामान्य वर्ग से आते हैं तो आपको पचास परसेंट यहाँ पे सब्सिडी मिल ही जाता है, ठीक है। और किसान सत्तर मीटर तक बोरिंग कर अपनी पसंद के अनुसार दो या तीन चार एच पी के मोटर पंप भी लगा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो जैसे ही इसका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होता है तो आपको एक वीडियो बनाकर जानकारी दे देंगे कि निजी नलकूप के लिए और जो भी यहाँ पे इलेक्ट्रिक पंप सेट है उसको लेने के लिए आप किस तरह से आवेदन करेंगे और किस तरह से आपको दिया जाएगा। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है सारा जानकारी आपको क्लियर करके बता दिया, तो उम्मीद करते हैं कि आपको जानकारी अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।